जय हिंद दोस्तों, Nikhil Stock Academy में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम केमिकल सेक्टर से रिलेटेड एक बिजनेस मॉडल के बारे में डिस्कस करेंगे। बिजनेस मॉडल का नाम है पोशाक लिमिटेड, जिसका दो महीने पहले मैंने डिस्कस किया था, जहां पर उसमें उस समय buying trend reversing candlestick pattern नहीं बने थे। अभी प्रेजेंट टाइम की बात की तो उसमें दो दिन से बहुत ही अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है, लगभग चार पाँच परसेंट का डेली का उसका मूवमेंट दिखाई दे रहा है। तो वहाँ पर buying trend reversing candlestick pattern बन चुके हैं। अगर उसको breakout कर देता है तो इसमें बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो डिटेल से इससे इसके बिजनेस मॉडल को फंडामेंटल और टेक्निकल चार्ट के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों किस तरह से चार्ट चार्ट एक्शन को, प्राइस एक्शन को रीड करके अपन अच्छा एक investment, अच्छी स्विंग Trading की जा सकती है, चार्ट को किस तरह से अप्रोच देना चाहिए उसको डिटेल से स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। नवीन फ्लोरिन है, ये भी बहुत ही अच्छा केमिकल सेक्टर का रिलेटेड स्टॉक है। पॉलीकेप है, लॉरस लैब है। तो आप इन स्टॉक में पहले से इन्वेस्ट हो, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, एक्युमुलेट करना चाहते हो, इन वीडियो को देख के डिसाइड कर सकते हो कि अपने को कब और किस तरह से बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों टेक्निकल चार्ट पे। ये पोशाक लिमिटेड का वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट है। जैसे दोस्तों देखें तो वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो इसमें बहुत ही अभी दो दिन से बहुत ही अच्छा मूवमेंट दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हो कि इसमें लगभग सेवन से एट परसेंट, एट से नाइन परसेंट के लगभग है, सेवन से नाइन परसेंट के लगभग इसमें मूवमेंट दिखाई दिया। आज भी फोर पॉइंट फाइव मतलब साढ़े चार परसेंट के लगभग मूवमेंट था और कल भी इतना ही था। तो इसमें अच्छा मूवमेंट आया है। तो आने यहाँ पर कोई रियल में बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है या इसमें एक ऐसी फेक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, वो डिटेल से स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दोस्तों की बात करें तो टेक्निकल चार्ट की बात होती है कि टेक्निकल चार्ट को किस तरह से अप्रोच देना चाहिए। तो अप्रोच देने का सबसे पहला तरीका क्या है कि इसको अपने को ट्रेंड का पहचानना जरूरी होता है कि ये स्टॉक अप ट्रेंड में चल रहा है या डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो अप ट्रेंड की किस तीन तरह के ट्रेंड होते हैं, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज। तो अप ट्रेंड को किस तरह से आइडेंटिफाई करते हैं, ये मान लेते हैं जो डेली टाइम फ्रेम या वीकली टाइम फ्रेम होता है उसका दोस्तों एक बार अपने को टॉप लेते हैं, एक उसका बॉटम ले लेते हैं। ऊपर अपन जाते हैं तो ऊपर वाले हायर टॉप होता है, ये हायर टॉप थे दोस्तों, ये हायर टॉप जा रहे थे और बॉटम लिया तो ऊपर वाला हायर बॉटम, हायर बॉटम, इस तरह से हायर बॉटम जा रहे। तो कहने का मतलब है कि अप ट्रेंड में अपने को हायर टॉप हायर बॉटम मिलते हैं। बाद में आते हैं डाउन ट्रेंड। डाउन ट्रेंड में क्या होता है, जिस तरह से अपन सीढ़ियों से नीचे आते हैं, ये मान के चलिए सीढ़ियाँ हैं, तो यहाँ से नीचे आए तो इस तरह से अपन उतरते हैं यहाँ सीढ़ियों से। तो इसमें क्या सीढ़ियों से उतरते हैं तो अपने को एक टॉप ले लेते हैं, एक बॉटम ले लेते हैं, एक टॉप लिया एक बॉटम लिया। नीचे वाला टॉप क्या होगा, लोअर टॉप होगा दोस्तों, lower top lower top lower top, और बॉटम होगा तो lower bottom lower bottom lower bottom lower bottom होगा। तो कहने का मतलब है कि अप ट्रेंड में अपने हायर टॉप हायर बॉटम मिलते हैं, डाउन ट्रेंड में लोअर टॉप लोअर बॉटम मिलते हैं। अब अगर वापस जाना होगा, नॉर्मली अपन बात करें तो छत पे अगर वापस अपने को जाना होता है, जैसे नीचे आ गए यहाँ पर ये छत है, तो वापस जाना होगा तो अपन पहले क्या करेंगे, यहाँ से घूमेंगे और घूम के पहले वाली सीढ़ी थी जिससे उतरे थे, लास्ट में सीढ़ी थी, उससे ऊपर की तरफ पैर रखेंगे, breakout होगा। तो पैर रखने में जैसे मारूबुजा टाइप की Candlestick Pattern बनेगी तो अपन देख, देख सकते हैं कि इसमें breakout होगा। यहाँ घूमने पे पता नहीं चलेगा, लेकिन इसको breakout करेंगे तो इसे ये टेक्निकल लैंग्वेज में इसके लोअर टॉप पैटर्न को ऊपर की तरफ breakout होगा, जहाँ ट्रेंड चेंज होने की पॉसिबिलिटी बनती है। तो इस तरह से अपन अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज को, तीसरा होता है साइडवेज, एक कंसोलिडेट वेज होता है जिसमें कि एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मतलब रेंज बाउंड एरिया के अंदर वो रेंज रेंज बन जाती है, तो अपने को इसमें ज़्यादा मूवमेंट नहीं होता, केवल बाइंग स्विंग Trading कर सकते हैं। कोई सपोर्ट पे बाइंग टीआरसीपी मिला तो बाइंग कर सकते हो और सेलिंग पर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो या शॉर्ट सेल कर सकते हो, तो वो टी सेलिंग टीआरसीपी बनता है। तो शॉर्ट सेल में क्या है कि फ्यूचर में क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो इस लोड साइज मिलता है, तो वो न करके आप ऐसे बाइंग भी कर सकते हो। अब देखिए इस स्टॉक की बात करें तो देखिए किस तरह से डाउन ट्रेंड में आया तो एक टॉप लिया, एक बॉटम लिया, नीचे वाला टॉप का क्या होगा दोस्तों, लोअर टॉप, ये लोअर टॉप, ये लोअर टॉप और अभी ये लोअर टॉप। तो कहने का मतलब और नीचे bottom, lower bottom, lower bottom, lower bottom ही दिखाई दे रहे थे। अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो इसमें दोस्तों अभी तो लोअर टॉप पैटर्न ही है बने हुए हैं, कोई भी इसमें अप ट्रेंड का कोई सिग्नल नहीं दिया। मेजर सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट से रिवर्स जरूर हुआ है, वो अलग चीज़ है। लेकिन बाइंग अपॉर्चुनिटी अगर जो सेफ investment करना उनको महंगा जरूर मिलेगा, लेकिन सेफ investment करना चाहते हैं तो इनके लिए ट्रेंड अभी डाउन ट्रेंड ही है। ट्रेंड कहाँ चेंज होगा दोस्तों, लगभग देखिए इसका बहुत ही ऊपर की तरफ है 7800, मतलब अभी दस सॉरी अभी है मतलब फोर्टीन फिफ्टीन हंड्रेड के लगभग उसमें पॉइंट ऊपर और पड़े। जब 7800 को breakout करेगा तब इसका ट्रेंड चेंज होगा। लेकिन थोड़ा बहुत अगर इसमें और रिस्क लेना चाहे तो जो लेवल है कौन सी 6800 के लगभग भी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है, क्योंकि इसके लोअर टॉप पैटर्न देखो, एक तो ये मेन तो ये है 7800 का है और ये एक थोड़ा सी ये भी बाउंस बन सकता है अगर इसको माने तो, लेकिन रियल में ये होगा। तो अभी इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं बनी है जो सेफ investment करते हैं वो, लेकिन बात है कि मेजर सपोर्ट के पास में यहाँ पर कोई बाइंग टीआरसीपी मिलते हैं तो बाइंग की जा सकती है। देखो एक बाइंग टीआरसीपी बनी थी, कौन सी बनी थी इस दोस्तों, एक तो अभी बनी है, दूसरी यहाँ पर एक इसको बोलते हैं grave stone doji candlestick pattern. क्या होता है ग्रेव स्टोन डोजी, किस तरह से मैं आपको समझ देखिए समझने की कोई ये सेल ये बाइंग टीआरसीपी है दोस्तों। क्या है देखो इसको ऊपर की तरफ breakout कर दिया है, जो मतलब कि एक सेफ investment मतलब थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, उसको 6000 के लगभग यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन चुकी थी। क्या बना था वीकली टाइम फ्रेम में एक सेलिंग सॉरी बाइंग टीआरसीपी बना था, उसको बोलते हैं grave stone doji. Grave stone doji की क्या खासियत होती है कि पहले इसको एक बाइंग टीआरसीपी होता है, एक बॉटम में बनेगा, है बॉटम में बनेगा। जिस तरह से शूटिंग स्टार होता है, शूटिंग स्टार क्या होता है टॉप में बनता है और ये क्या बनता है बॉटम में बन जाता है, ये इस तरह से बॉटम में बन जाता है। तो ये बाइंग टीआरसीपी है और इसको अपने को ऊपर की तरफ breakout करता है, इसको जो हाई होता है उसको breakout करने पर अपने को ट्रेड लेना होता है। तो दोस्तों इसमें देखिए यहाँ पर ये एक बाइंग टीआरसीपी बना और इसको ऊपर की तरफ breakout किया, तब इसमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन चुकी थी 6000 के लगभग। तो बाइंग अपॉर्चुनिटी बन चुकी है, लेकिन अगर सेफ investment करना चाहते हो तो थोड़ा रुक सकते हो। अगर अब दूसरी चीजें देखिए, ये देखो एक तो ट्रेंड हुआ और एक टीआरसीपी हुआ। अब अपन दूसरी बात करते हैं किस तरह से इसको थोड़ा सी पहले बाइंग टीआरसीपी और सेलिंग टीआरसीपी को भी थोड़ा समझ लेते हैं किस तरह से काम हो रहा है। देखिए इसमें यहाँ पर एक लगभग मतलब 18 से लेके और यहाँ पर 20 तक दो साल में कंसोलिडेट फेज था। तो यहाँ पर दोस्तों एक बाइंग टीआरसीपी बना है, कौन सा है, मंथली टाइम फ्रेम में बुलिश सैंडविच टाइप का Candlestick Pattern बना है। और यहाँ पर देखो एक बुलिश हरामी पैटर्न बना था, लेकिन इसको ऊपर का हाई को ब्रेक नहीं किया था। और अभी मंथली टाइम फ्रेम में देखें तो देखो month well weekly time frame में बाइंग टीआरसीपी बन चुका है और मंथली टाइम फ्रेम में बाइंग टीआरसीपी बना है। कौन सा बना है ये देखो, grave stone doji weekly time frame में बना है और मंथली टाइम फ्रेम में पहले भी बन चुका था। तो मंथली टाइम फ्रेम का अभी breakout नहीं हुआ है। मंथली टाइम फ्रेम का आप मान सकते हो कि मंथली टाइम का breakout कब होगा, एक सेकेंड, इसका हाई क्या है सिक्सटी, मतलब फोर हंड्रेड के लगभग मान लीजिए, सिक्सटी फोर हंड्रेड के लगभग breakout करेगा तो मंथली टाइम फ्रेम का टीआरसीपी का breakout हो जाएगा। फिर इसमें देखेंगे तो एक दूसरा पैटर्न भी बनेगा साथ साथ में, कौन सा मॉर्निंग डोजी स्टार फॉर्मेशन बनेगा। क्या होता है डाउन ट्रेंड में रेड कैंडल और फिर एक डोजी कैंडल और एक ग्रीन कैंडल, तीनों के कैंडल को फॉर्मेशन को मॉर्निंग डोजी स्टार फॉर्मेशन बोलते हैं। ये इसका एक बाइंग टीआरसीपी ये भी होगा। दोस्तों Candlestick Pattern होता है प्राइस एक्शन, उसको आपको Candlestick Pattern को समझना जरूरी होता है। यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बनाया है तो और अलग चीज़ है। यहाँ पर बाइंग टीआरसीपी बुलिश सैंडविच बनाया है, यहाँ बुलिश इनगल्फिंग बनाया है, ये शूटिंग स्टार Candlestick Pattern है। तो इस तरह से आप प्राइस एक्शन को देख के भी कर सकते हो। अब बात करते हैं थोड़ा इसका फंडामेंटल देख लेते हैं किस तरह से। दोस्तों इसका फंडामेंटल की बात करें तो इसका बहुत ही स्मॉल कैप कंपनी है। प्राइस एक्शन मतलब सिक्सटी सिक्सटी थ्री हंड्रेड हो सकता है, लेकिन इसमें स्मॉल कैप इसका काम देखिए कितना मार्केट कैप है, नाइनटीन फोर्टी टू करोड़ का ही मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करें तो sixty three sixty three zero two है, sixty six sixty two sorry six thousand three hundred two crore two इसका करंट प्राइस है, मतलब सिक्सटी थ्री टू इसका हाई करंट प्राइस है। थोड़ा इसका हाई कितना गया एटी टू फिफ्टी, लो गया कितना फिफ्टी सिक्स फोर्टी नाइन, और स्टॉक पी है थर्टी एट है, आर ओ सी इसका ट्वेंटी परसेंट है, फेस इसका आर ओ इसका फिफ्टीन परसेंट है, फेस वैल्यू इसकी टेन है। अगर स्प्लिट होती है तो ये स्प्लिट हो भी जाएगा बाद में, थोड़े दिनों बाद में हो सकता है। देखो एक इसका बिजनेस मॉडल है, जो परमाणु बम बनाते हैं उसमें एक जहरीली गैस होती है फोस्जीन, उसका यूज में किए जाते हैं। एक तो इसका लाइसेंस गवर्नमेंट का हर किसी मतलब मोनोपोली बिजनेस मॉडल भी है, इसी तरह से मतलब ज़्यादा पॉपुलर में रहा है स्टॉक, मोनोपोली बिजनेस मॉडल भी है। Phosgene gas Paushak limited is a largest phosgene base specially chemical manufacturing service pharmaceutical में, फार्मास्यूटिकल में जो दवाइयाँ बनती है उनमें भी केमिकल यूज में किए जाते हैं। एग्रोकेमिकल, जो एग्रोकेमिकल एग्रीकल्चर से रिलेटेड होती है, परफॉर्मेंस इंडस्ट्रीज, परफॉर्मेंस इंडस्ट्री जो एफ एम सी जी सेक्टर आदि में जो दवाइयाँ जो जैसे परफ्यूम या आदि में यूज में किए जाते हैं उनका भी होता है। इनका बाद में गुजरात में है इसका, और ये कंपनी फार्मास्यूटिकल मतलब कि बहुत ही कम कम देखिए इसका oldest pharmaceutical company is India founded nineteen seven.
अब देखिए इसका करंट प्राइस देख, इसका क्वार्टरली रिजल्ट देख ले। तो क्वार्टरली रिजल्ट किस तरह से अभी देखें, इसमें ऊपर की तरफ जा रहा है तो क्या क्वार्टरली रिजल्ट ठीक आ रहे हैं। सेल देखेंगे, एक्सपेंडिचर देखेंगे और नेट प्रॉफिट। देखिए सेल कितनी हुई है, तीन मतलब मार्च का, जून का और सितंबर का। इसका कितना था, forty six, fifty, sorry fifty six, बाद में फोर्टी नाइन और फिर अभी फिफ्टी टू है। एक्सपेंडिचर की बात करें तो थर्टी सेवन, थर्टी सिक्स और थर्टी एट था। अब नेट प्रॉफिट देख लेते हैं, नेट प्रॉफिट किस तरह से बढ़ रहा है, घट रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट देखो फोर्टीन करोड़ की बात है, बाद में नाइन करोड़ है और बाद में थर्टीन करोड़ है। करोड़ में वैल्यू है सारी है, तो मतलब इसका देखिए पहले का इसका क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आया, बढ़ रहा था, तो हो सकता है अब की बार भी अच्छा आया इसका। अब बात कर लेते हैं इसकी बैलेंस शीट। बैलेंस शीट की बात करें तो शेयर इसमें कितना है, इक्विटी कैपिटल कितना है, थ्री करोड़ का है। बाद में रिजर्व इसमें खजाने में कितने पैसे हैं, थ्री सिक्सटी एट है। और अब देखेंगे दोस्तों बहुत ही अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है इसका। देखिए बोरोइंग के कर्जा कितना है, कोई भी कर्जा नहीं है, स्मॉल कैप कंपनी है और इसमें अपने business model monopoly business model भी है, लेकिन कर्जा एक भी नहीं है दोस्तों, कर्जा कुछ भी नहीं है इसका। और तो बहुत ही अच्छी मतलब के पॉजिटिव पॉइंट होगा सकते हो इसको। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रमोटर के पास बहुत ही अच्छी होल्डिंग है, कितनी है, सिक्सटी सेवन है, सिक्सटी सेवन परसेंट है। बाद में एफ I की कितनी, एफ I की होल्डिंग कम है इसमें जीरो पॉइंट टू है। पब्लिक की भी देखो, डी I की भी होल्डिंग कम है, इसमें पब्लिक के पास में होल्डिंग ज़्यादा है, इसीलिए पॉपुलर हो रही है ज़्यादा ही है ना। तो थर्टी थ्री परसेंट इसकी पब्लिक के पास में है। एफ I और डी I ने इसमें कोई भी होल्डिंग नहीं है। अब इसमें बात करते हैं कि यहाँ पर रुका हुआ दोस्तों एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट होता है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट का मतलब कोई भी स्टॉक अप ट्रेंड में होता है तो डाउन ट्रेंड में कितना आ सकता है उसको अपन फिबोनाची रिट्रेसमेंट के थ्रू देख सकते हैं। ये फिबोनाची टूल यहाँ से लगा सकते हो, एक बॉटम पकड़ो और यहाँ पर एक हाई लगा लो, मतलब टॉप। तो देखिए ज़्यादातर स्टॉक अगर आपको कहीं मिल जाए सिक्सटी, ये देखो है, इसको थोड़ा सी अच्छा तरह से लगाते हैं, सेट करते हैं, तो ये लगभग मतलब कि आप देखोगे सिक्सटी वन परसेंट की रिट्रेसमेंट के पास में डटा हुआ है यहाँ पर। तो सिक्सटी वन परसेंट की रिट्रेसमेंट में कोई मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा होता है। जो रिट्रेसमेंट twenty three percent, thirty eight percent, fifty percent और सिक्सटी वन परसेंट और सेवेंटी एट परसेंट होते हैं। तो अगर कोई भी स्टॉक अगर इस तरह से कोई आता है, ऊपर से नीचे की तरफ आता है, तो इन जो रिट्रेसमेंट होता है वहाँ पर इनका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करता है। ऊपर की तरफ जाएगा तो यहाँ पहले एक रेजिस्टेंस लेगा, फिर यहाँ रेजिस्टेंस लेगा, फिर रेजिस्टेंस लेगा। तो आप छोटे टाइम फ्रेम में भी कर सकते हो, बड़े टाइम फ्रेम में भी फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज कर सकते हो। बहुत ही अच्छा टूल है, इसको यूज करना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों टू हंड्रेड मूविंग एवरेज, जो बहुत ही अच्छा टूल है ये भी। देखो दो दिन से किस तरह से बाइंग अपॉर्चुनिटी बनी हुई है, आपको देख सकते हो पाँच पाँच परसेंट का मूवमेंट दिखाई दे रहा है। अब इसका टू हंड्रेड मूविंग एवरेज की बात करें तो टू हंड्रेड मूविंग एवरेज किस तरह से रिस्पेक्ट कर रहा है, जिस तरह से अलग अलग इंसान का अलग अलग बिहेवियर रहता है उसी तरह से टू हंड्रेड मूविंग एवरेज का भी है। दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा, कंटेंट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। जिन मेहमानों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
और कंटेंट नहीं अच्छा लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हो, कमेंट में बता सकते हो उसमें क्या कमी है, उसमें दोस्तों सुधारने की कोशिश की जाएगी। ये दोस्तों वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज से बनाया गया, किसी भी स्टॉक को बाय और सेल करने से पहले अपने financial Adviser से जरूर सलाह मशवरा कर लीजिएगा, फिर ही डिसीजन लीजिए। देखिए टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को दोस्तों किस तरह से, किस तरह से रिस्पेक्ट कर रहा था, देखिए किस तरह से यहाँ सपोर्ट लिया, फिर यहाँ सपोर्ट लिया, फिर यहाँ सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया था। अभी प्रेजेंट टाइम की बात करें तो किस तरह से इसने ऊपर की तरफ breakout होगा। तो दोस्तों दो चीज़ साथ में होगी, एक तो यहाँ पर देखो लोअर टॉप पैटर्न अपने दिखाएगा, वो, वो low top pattern down trend ही चल रहा था, उसका breakout होगा। और दूसरी चीज़ इसमें देखो यहाँ पर टू हंड्रेड मूविंग एवरेज का भी breakout होगा। तो टू हंड्रेड मूविंग एवरेज का breakout किस तरह से होगा, दो तरह से अपन देखेंगे। कोई भी रेजिस्टेंस होता है तो उसको breakout अपन देखते हैं कि यहाँ पर breakout अगर देखिए मैं हर वीडियो में डिस्कस करते हैं कि कोई भी अगर जैसे अपने को जैसे लॉन्ग जंप करना होगा, लॉन्ग जंप में क्या होता है कि अगर अपने को जैसे यहाँ बारह फीट की अपने को लॉन्ग जंप करना होता है, कोई भी एक कंपटीशन का एग्जाम देते हैं तो बारह फीट के लगभग होता है, तो यहाँ से अपने को करना होगा तो अपने कोई डिस्टेंस होगी उसको यहाँ से करके फिर बाद में ये जंप करेंगे। ऐसा थोड़ी कि एक किलोमीटर दूर से भाग के आके इसको कर देंगे। उसी तरह से स्टॉक का भी बिहेवियर रहता है कि अगर स्टॉक यहाँ से दूर से आया है तो अचानक अगर breakout नहीं करेगा वो, इस तरह से अचानक अगर आ गए तो यहाँ पर अपना आउट हो जाएंगे, मतलब अपने को ये पूरा कवर नहीं, लॉन्ग जंप नहीं कर पाएंगे। अचानक अगर स्टॉक भी ऊपर की तरफ निकलता है तो कुछ नहीं करेगा, शांति से बैठे रहना है, उसका पुल बैक पैटर्न का वेट करना है। पुल बैक पैटर्न का वेट किस तरह से करेंगे, वापस यहाँ पुल बैक पैटर्न आएगा, मतलब रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम करेगा और यहाँ पर बाइंग टीआरसीपी मिलेगा। यहाँ पर जो देखिए breakout ये होता है पुल बैक पैटर्न, इसको रिट्रेसमेंट भी बोल देते हैं या पुल बैक पैटर्न भी बोल देते हैं। और ये बाइंग टीआरसीपी मिलेगा तो यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। ये हो गया बाइंग टीआरसीपी। दूसरा दोस्तों अगर देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है तो breakout करता है इस तरह से, तो इस तरह से breakout होता है। तो यहाँ पर breakout अगर यहाँ रेजिस्टेंस के पास में कंसोलिडेट करना चाहिए, लगभग मतलब फिफ्टीन से ट्वेंटी कैंडल होती है वो यहाँ पर रुकना चाहिए, फिर कोई ऊपर की तरफ breakout करता है तब इसमें अच्छा मूवमेंट आ सकता है। तो दोनों तरफ से देख सकते हो कि अपने को किस तरह से breakout होता है। तो टू हंड्रेड मूविंग एवरेज का breakout होगा और उसका भी साथ में breakout होगा। अब लगभग ये कब से टॉप से लगा हुआ है, लगभग मान सकते हो नवंबर इक्कीस, मतलब दो साल के लगभग हो गए, अभी तक कोई भी रिटर्न नहीं दिया, फिफ्टी परसेंट नेगेटिव में दिया है। तो दोस्त, दोस्तों अब नेगेटिव में दिया तो बाइंग अपॉर्चुनिटी अभी तक नहीं बनी है। जो थोड़ी रिस्क ले सकते हैं वो यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी अब बनी है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर बाइंग करनी चाहिए, कहाँ पर अपने को वेट करना चाहिए। कोई भी स्टॉक में टॉप में बाय कर लेते हैं तो इस चीज़ों से बचिए दोस्तों, आराम से टेक्निकल चार्ट को रीड करने की कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। तो अब इसमें ऊपर की तरफ जाएगा तो रेजिस्टेंस कहाँ मिलेंगे, देखो पहला रेजिस्टेंस आप देखो ये रेजिस्टेंस रहेगा, पहले ये रेजिस्टेंस रहेगा, ये मतलब seventy seven seventy seven hundred के लगभग रहेगा, फिर बाद में रहेगा टेन थाउजेंड के लगभग, टेन थाउजेंड के लगभग बाद में रेजिस्टेंस रहेगा ट्वेल्व थाउजेंड के लगभग, ये रेजिस्टेंस जा सकते हैं। अब ये मतलब कि ट्वेल्व थाउजेंड भी टारगेट मिल सकते हैं, हो सकता है कि फिफ्टीन थाउजेंड भी मिल सकते हैं, लेकिन डबल हो सकता है, डबल से दो गुना हो सकता है। लेकिन अपने को क्या है कि कहाँ बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए वो उस चीज़ का ध्यान हो। यहाँ बन सकती है। दूसरे अगर नीचे की तरफ फिफ्टी सिक्स हंड्रेड से नीचे नहीं जाना चाहिए किसी भी सूरत में दोस्तों अभी, ठीक है। अब ये किसी भी सूरत में इससे नीचे की तरफ जाना नहीं चाहिए। क्यों आया था यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर पहले एक सपोर्ट लिया हुआ था तो ये सपोर्ट बना हुआ था, ये सब थोड़ा नीचे ही आ गया, वो अलग चीज़ है। लेकिन यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी अभी तक रिस्क रिवार्ड रेशियो की अच्छी मतलब बाइंग अपॉर्चुनिटी के जो सेफ investment करना चाहते हैं उनकी बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं बनी है, उनकी बाइंग बनेगी मतलब कि सिक्सटी एट हंड्रेड के लगभग जो भी यहाँ पर रही है, और टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को breakout पुल बैक पैटर्न के साथ होगी, तभी जो रिस्क लेना चाहते हैं वो यहाँ से ले सकते हैं। ऊपर बाद में रेजिस्टेंस किस तरह से होगी हमने वो डिस्कस किया। एक कंडीशन हो सकती है फाइव परसेंट की, इस जो लेवल है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड इनको किसी भी सूरत में नीचे की तरफ नहीं काटना चाहिए, डिसाइसिव नीचे की तरफ ब्रेकडाउन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप स्टॉक में रणनीति बना जा सकती है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो, कंटेंट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। और ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज से बनाया गया, किसी स्टॉक को बाय सेल करने से पहले अपने financial Adviser से जरूर सलाह मशवरा कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।